अपनी मन पसंद मूवीज देखने के लिए सब्सक्राइब करें अल्ट्रा फिल्मी को और बैल आइकन को दबाएं सोना डिपार्ट्मेंट स्टोर बंबई के हम शुकर गुजार हैं जिन्होंने अपने स्टोर में इस फिल्म की शूटिंग करने की इजाज़त दी लेकिन इस कहानी के तमाम करदार फर्जी हैं और सोना स्टोर के मैनेजमेंट से किसी भी करदार का कोई तालुक नहीं पास्पर प्रिए आइख़त नायगाल प्रदाइब सोना कि मैं इधर हैं पस्याम उठी है रहे बंदे लेगेंट यह क्या है खर में तो पिक्शर पॉस्तार naw मिस्टर मर्मा, अब यही पुलीस से खबर आई है, कि उस आदमी का ध्यान रखो जिसके हाथ में निलमी के अंगूटी हो, और रंगून के पिक्चर पोस्कार्ड हो, क्या? कार रहा है? पोस्चर के और मैं ठब लूदिए और रिमा oneself. लन्भा Baptist िर्सकाराका begin крепче. कारfind पोस्टर में है, क्या है, क्याएम। कि अर्धा यहा देज़ी है कि ऊप़िए में इसादे कर एम प्झान इसादेया है. क्या है, मुशρι तूँस टूँस। अहत ऊचोड़ो अब थोड़ी दर के लिए छोपा लीजिए मैं बाद में ले लोगा आपने अभी किसी आदमे कि यहां से भागते हो देखा आदमे ले इन जोब्रों कि तला शीरुप कि राद में भीजिए टूब टूब बच्टू ऑल शीरुब झाल कि यॉब में ले न घखुग रड़ों कि विए ऑल किसी अमेपनाद समया गजी टाद्ग ör करकी नाइब सामी करा ंभ दो टो मुंखमनों भोनों कर दो देखर क्वड़ीर जमें कर दो बदोसरे है अरे कि अबस्ट्नत सबस्सक्राइब आहार माया इस अρι情況 कि अजा झालिसे शालि को भे गलिज़ी ए κάν। है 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 कर दो कर दो कर दो करतेृ करते कर hic rap करते था जुआ यहां! कार कार्दाet आखीस तुम करने के खर तان सुबा से लेटे लेटे तंग आ गरती बीटी डॉक्टर ने पाड़ करने को मना किया था ना ये डॉक्टर लोग तो योही दराज रहती है मुझे कुछ नहीं हुआ काम बना बीटी नहीं तू तो योही दिल करती रहती ये काम क्या बुरा है बीटी दो वक्ती रूठी तो मिल जाती है सुबा से शाम पर काम करो तो दो धाय रुपे मिल जाती है अगर टोक्रिया ही बलानी थी तो मुझे पढ़ाया क्यों था बिम्राब महनत क्यों की थी ना में पढ़ती ना तुम दिमार होती पधली ऐसा नहीं सूचते अगर तेरे बाबुची होते तो क्या तुझे ना पढ़ाते मैं तुझे पढ़ाते और कौन सा सुख लिया है मैंने तुझे ना अच्छा पहनाया ना अच्छा किलाया अगर तेरे बाबुची होते तो आज हमारी यहालत ना हो माँ मुझे माफ कर देना बेटी ऐसा न कहो माँ मेरे जिसम का रूम रूम तेरा शकर गजार है मेरे हर सांस पे तेरा इहसान है मगर मैं तेरे लिए कुछ भी नकर पाई माँ कुछ भी नहीं तुमें यह चिंताना करा मैं बिल्कुल ठीक हो बेटी बिल्कुल ठीक हो जा जा ठाना खाले जीता यह तुमारी चिथी डाकिया गलती से हमारी खोली में छोड़ गया था कैसी तबियत है माजी ठीक हो बेटी इंटर्व्यू के लिए बुलाया है भगवान करे तुझे नौकरी मिल जाए मा मा अगर मिझे नौकरी मिल गई तो मैं तेरे लिए इंजेक्शन्स दवाईयां सब खरीद लाऊंगी तुझे मिंटों में अच्छा कर लूँगी और फिर तुझे कभी टोकरिया नहीं बनानी पड़ेंगी कभी कोई काम नहीं करना पड़ेगा मेरे अच्छी पेटी कर दो प्रोबलकर गूल अजन व्युकरीप प्रोज इनुट अजन दूएंगी। अज्ट, रीजन वर्दिप्सूरा है और कुपसूर टीन मुझत बडश पसंगे। जान मिलिदाब होता है लेकिन आपकी टाइटिंग में तो कोई मिस्केक नहीं है और अगर जरा सा हो भी तो क्या हुआ एक अच्छे सेक्षरी के लिए अच्छी परसुरिटी का होना अच्छा मिजाज होना अच्छा तबीस होना बुस जरूरी है बागी चक्कर तो यू चक्त ये चक चीफ मिनिस्ट्र को मैं खुद दूँ ये क्या ये पंच हजार काएंगे अंपड़ नो पढ़ाने के लिए ओ नो नो अभी पिछले सानी तो मैंने इनेचंदा दिया है अंपड़ों को ज्यादा तारीम देने से मुल्क में हर्टालें बढ़ती है कैंसे लिए भी आज़ाद नो बचे मर्चिनार्स किसन का जल्सा है वहाँ को सवापती का एड्रस पढ़ना है एड्रस यार किया तुमने ये सर्स ना दिला देती है ये और्पनेश का फंक्शन फिर से आगया अभी अभी तो मैंने इने चंदा दिया है कुछ दिनी तो हुए जी नहीं वह आप यहाँ हर सल दसना रुपे देती है आइसलिए ठीक है यतीमों की मदद करनी चाहिए एड्रस लिए ये ग्राट्रीन सर्थ मिस रिटा महराद ये सर्थ प्रीस इड़ा बी ये पास हो तुम जी गुट तुम्हें प्रीट तुम्हें पहले 400 रुपे महीना मिलेगा तुम मेरी सेपीटे के असिस्टेंट होगी लेकिन एक बात याद रखो ये मानदारी और वफादारी हमारे फर्म का असूल है यही तवक्को मुझे तुमसे है मैं आपको शिकायट का मौका नहीं दूगी वेरी गुट जा सकती तेंकि सार्थ कल से तो खासी रुखती है नहीं सारी रात नहीं सो सकी मिक्सचर पीती जी एक खुराख बाकी है खत्मोने पर और ले आईए अच्छा माजी ना चलो जड़ा इदर आईए कलेने हस्पिताल ले जाना पड़ेगा हस्पिताल क्यों क्या बात है यह घवराने की कोई बात नहीं एक्स्रे लेना पड़ेगा एक्स्रे यह बहुत ज़ुरी है मैं डॉक्टर मेंता के नाम चिछी लिग दूँगा अच्छे अच्छे मैं चलता हूं रिटा रिटा क्या मुझे इस्पताल जाना पड़ेगा रिटाए तुँ आंखों से ओजर हो जाएगी इसा मत बोला मा ऐसा मत बोला मा जी आराम कीजी दॉप्टर में तू शिर्फ एक्स्रे के लिए कहा है एक्स्रे के लिए भी तू पैसों की जरूरत होती है अभी विचारी की नहीं नहीं नौप करी लगी है तु दिल छोटा न कर्मा, सब ठीक हो जाएगा सर मैं कहना चाहती थी मेरा मतलब है, मेरी माँ बिमार है, बहुत बिमार है अगर आप मुझे थोड़ा आद्वान्स दे सके मिस्स रीटर, हमारे फर्म के रूल्स और रेगूलेशन भहुत स्टिक्ट है हर महने की पहली तारीछ, तुम्हारी तंखा तुम्हारी टेबल पर पहुंच जाएगी बद, नो आद्वान्स सर, बाचपल का फून राज, कहां हो तुम बेटा मैंने तुम्हे कई बार कहाए कि मुझे तुम्हारा घर से बाहर रहना बिल्कुल बसंद नहीं दो रादों से तुम घर वापत नहीं आए, कहां हो तुम काम एकल लोट से बोल रहा हूँ, निसार मर्चंट की यहां ते डैड डैड, मैं जरा उजन में फस गया हूँ, डैड लग साथ नहीं दे रही है, लगातार हारता दला जा रहा हूँ अब आप ही बताईए, ताश में हारे विए पैसे दिये बगर घर कैसे आ सकता हूँ और डैड, सोचिये, लोग क्या कहेंगे सेट सोमनलाल का बेटा वैसे तो बहुत नाम रोशन कर रहा है अपने बाप का अभी पिछले हफ्ते ही 25 अदा रुपय हार चुके हो रेस में और आज पाश में मैं पुछता हूँ, ऐसे कैसे चलेगा I'm sorry, डैड कितने रुपय चाहिए? 12,000 डैड, मैं आपको बहुत दुख पहुचाता हूँ न Oh, come on, पगला कहीं का मुझे तुमसे कैसे दुख पहुचेगा, बेटा Thank you, डैड, you're a darling Okay, okay Miss Pereira ये चेक कैस्करा के राज को पैसे भीजवा दो लेकिन बैस बंद बुचुका, सर कोई बाद नहीं मैं मैंनेजर को फून किया देता हूँ, राज को रुपए मिल जाने चाहें वर्ना वाज दीन हर वापस नहीं आए लो सोडे के बगर विस्की ऐसी लागे सेड़ जी जैसे बिना टस्मे के बूट और बिना टाई के सूट विस्की साली पानी में पियो तो अपन को ऐसा लगे जैसे बिल के साथ कोई 7% सेड़ टास जोड़ दिया हूँ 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 माल ही क्यों न सप्लाई करूँ लेकिन जो माल देता हूँ क्वालिटी का देता हूँ जानूसू सेड़ जानूसू अपन भी धंदा चाहे कम करूँ पन करता हूँ तो टॉप पलिटी का हाँ अपन को धंदे में खोट, गर्मियों में कोट और बिना लिपस्टिक खोट बिलकुल पसंद ने चे मुंशी जी तमें तो जानों इस बार मेरी सेकर्टरी मेरे संग नहीं आई तमें कल एक बार को इस टेनो तो दो एक घंड़े के लिए भेज़ दो जरूरी काम छे सेट मुर्लीधर जी आपके प्राइवेट काम की फिकर आप से जादा हमको है जबड़ाईये नहीं, आईसी स्टेनो भेज़ दूगा कि उसकी स्पीड आप पकरनी पाएंगे यहाँ कोई नहीं पकड़ेगा अवर सलेट को कोई नहीं पकड़ेगा चाहे पवंद उथो, चाहे त्वरी नहीं आगे तूँ आके तुम आफिस आने वाले थे? तैड मैं तो बेकुल फूल गया, मैं तकल सुबाद के साथ चलूँगा, ओके? अचा मैं जरा ठेरो ठेरो इन से मिलो, इनका हमारे फर्म के साथ बहुत सा कारोबार है सेट मुर्ली धर, ये मेरा बेटा राज अचा डैट, मुझे जरा उपर जाके मैं स्टडी करूँगा ये सेट मुर्ली धर हमारे बड़े इकुरानिक राख हैं सूरद की नहाई की मालदार असामी हैं होटल शिराज में ठहरे हैं नमलूम क्या हुजा है अपके वो अपने सेक्टरी को नहीं लाए तु यूं करना रेता, शाम कुछ साथ बजे तुम नुम्हें चली जाना शाम के साथ बजे? हाँ, हाँ, आज से तुम्हारे जूजी नहीं के साथ रहें लेकिन… लेकिन लेकिन कुछ नहीं मैं तुम्हारे लिए ये गोल्ड लंग अपरचुनिती है नहारे किस सुनहरी मौका है अगर तुम्हें सेर जी को खुश कर लिया तुम्हें ऐसा चक्कर जलान दॉा कि इसी महीने तुम्हारे इंतरा की हो जाएगी लेकिन मुझे करना क्या होगा लो यदि यह मुझे बतलाना होगा कि एक सेर्टी को क्या करना चाहिए यू आर इंतलीजिजन गर मुझे पूरा पूरा यकीन है कि तुम शेर जी को किसी भी तरादी शिकायत का मौका नहीं दोगी अलशन्द बेसा दोग वाडी दोग कम एं गुटिए सौहलाज के पसंद था तो जवाब नहीं बडी देर से इमतिजार करूशू तबी बसी जाओ बसी जाओ क्या लोगी विस्की, बियर, जीन मैं डिक्टेशन लेने आई हूँ अरे डिक्टेशन के विए तो सारी रात पढ़ी लेचे इतनी भी जल्दी क्या है डिक्टेशन की लोग मैं नहीं बिती नहीं बिती कोई बात नहीं अपन ही पी लेते हैं दूसरे की माल खजम कर लेने की अपन्थाने के आदक पढ़ी लिए बेसे आप मेरी माँ भी आ रहे है मैं घर जड़ी जाना चाते हूं अभी तो आई हूं मैरी रात की रहनी अभी अभी तो आई हूं आप्डि मुझे खलत समझाए मैं सेट सवालार के सेकरेटर जीता हूं अरे जान उचू जान उचू आज रात मने तुम सुन्दर लाग उच्छू, आओ, आओ, मुर्ली धर के पास आओ, मुर्ली धर के निकट, निकट आओ मैं तुम्हारा मुझ भी निकट आओ, तुम्हारी इस पेरूदा हरकत से हमारी कमपनी को जितना नफ्सान पहुंचाए, शाय तुम्हे उसका अंदाड़ा नहीं मैंने तुम्हे मुझनी धर खांए वेजा का लिए, कि तुम्हें उसकी बेज़ती करो, चाटा वारोग के मूपे बेज़त करनी के कोशिश मैंने नहीं की सेट जी, मुझे तो बताते हुए भी शरम आती है और जाटा मार तुम्हें शरम नहीं, तुम हमारे कवची के साबिल नहीं, जो उपना इधार चुपता करो इतना अन्याय न करो सेट जी, मैं बेकुसूर हूँ, बेगुनाह हूँ असली गुनायगार तो सेट मुरली धर है, जिसने मेरी इज़त पे हमला करना चाहा मैंने वही किया जो एक शरीफ लड़की को करना चाहिए था जान लात का माल लेने वारत, बसमाश है, अब तुम शरीफ हो जो आट इसमें, गयाँ नहीं, आपे वाले ही करेंगे, अभी तुम मिने काम शुरू किया है, अभी मुझे मेरी तरखा भी नहीं दूरी मेरी माँ पासी मार है, उसका हलाज कहते होगा ये डिपार्टमेंट स्टोर है, खरातियत बता लएं मैं ऐसे नहीं जाओंगे, मुझे वालुगे, स्टोर में काम करने वालों की एक यूनन है, मैं आपना के यूनन बितूगे तुम पास होगे, मैं तुम्हारे इल्धान ले रहा था, हमारी कंपनी को तुम्हारी जैसी लड़कियों की दरूर था, जाओ अपना काम करो, अब तुम्हारी नौकरी पक्षी होगे उपरदी बितुश्च सब्सक्राइब यह नई लड़की धंकी देकर कही है कि हमारे खलाफ यूनियन में रपोर्ट करेगे हम, जराशाय रखना फिकर मत कीजे सेर जी मैं बोई चक्कर चलाता हूँ एप लीशी सेर जी आज कर हमारे स्टोर में चोरियां बहुत होने लग गई है अगर किसी को चोरी के अल्दाम में धर लिया जाए तो सार दो सार के जुट्टी हो जाए उसकी लेकिन जरा दिखान धराय या नहीं, साब भी मर जाएगा, लाठी भी नहीं पुट्टी अरे, यह तो खत्म हो गए कोई बाद है, मैं शाम को और लेती आओंगे गोलियों के कोई दर्द नहीं बेटी, अमें ठीक हो गए तेर जो मानेट्या हाग लगे इस नहीं बेमारी को, पीचा ही नहीं छोड़ती अन्मी सी जान पर बोजा पनी बेटी भगवार मुझे उठाता भी तो नहीं फिकर मत कर मा, तो जल्दी अच्छी हो जाएगे मैं दवाई के लिए मेरा से पैसे ले जाती हो, तंखा मिलते हैं उसे लोटा दूगी अच्छा मा, मैं जाओ अबीती, तुझा पिशे देर हो जाएगे पारिश हो रही है, परसाती लेकर जाना अच्छा अरे बई जल्दी करो, लगते आज फिर मुझे देर होने वाली है बस हो गया लो और रैशन के लिए पैसे देते जाओ आज आखरी दिन है और घर में चावल बिलकुल नहीं है ये लो दस रुपए, इसी में गुजारा कर लो मेरा जीदी? हाँ रीता काम पे जा रही है, तो फिकर ना कर, मैं मा को दवाई दे दूँगी मगर जीदी, गोलिया खत्म हो गई है और ले, शाम को आते हुए दवाई ले आरा तुम सच में देवी हो दीदी, तंखा मिलते ही तुम्हारा कर्स चुका दूँगी कर्स की चिंता ना कर, तु नहीं जानती जब मैं बंबई आई थी, तो मेरी हालत भी बिलकुल तेरे जैसी ही थी मुझे याद है, जब मैं बीमार थी, तो मेरे पस दवाई के लिए भी पैसे नहीं होते थे अब जब मैं तुझे कर्स देती हूँ, तो समझती हूँ अपने आपको कर्स देती हूँ उसी मेरा को, जिसका नाम किसमत ने आज रीता रख दिया है सच कहती हो दीदी, हम गरीबों के नाम बदलते रहते हैं, किसमत नहीं बदलती है मैं खंटनाःतिन उतना आज ठहे हूँ कर्स दोबने पहाँ कर्स दोशऑ्ण क्रुप़् यह क्या है? चेकिंग, कैसे चेकिंग? कुछ चोड़ी हो गया होता, फ़ला पूछो, जो चोड़ी करेगा हो, क्या चीज अपने पास रख लेगा? फूल, लेट्स को फर चेकिंग पर्स, नहीं है, इरेन कुछ किसका है, मेरा आहा, चला दियाना चक्तर, चोड़ी करते हो शरम नहीं आई तुम्हें, मैंने कोई चोड़ी नहीं की तो क्या यहार उड़कर तुम्हारी जेम में आगया? इंस्पेक्टर साथ, मेरे खाल में इसे पुलीस स्टेशन नहीं आईए मैंने कोई चोड़ी नहीं की, इस हार के बारे में मैं कुछ नहीं जानती क्या बात है वांके? सेड़ जी, इस लड़की नहीं हार चुराया है, ओ पकड़ी गई बहुत बरी बात देजी नहीं सेड़ जी, कुझे कुछ नहीं मालूँ, मैंने यहार देखा तक नहीं था इंस्पेक्टर इसे पुलीस स्टेशन लेज़ा नहीं सेड़ जी, मुझे पुलीस के हवाले मत कीजिये आप चाहेंगे तुम्हे नोक्रे छोड़ दूँ ये मैं खरीब जरूर हो सेड़ जोर नहीं बगवान की सोगन मैंने चोरी नहीं की सेड़ जी, सेड़ जी ऐसा मत कीजिये मेरी मां बीमार है, अकेली है मैं जेल चली गई तो मेरी मा मर जाएगी, मेरी मा मर जाएगी मैंने कोई चोरी नहीं की, कोई चोरी नहीं की मैं बेकसूर हो सेड़ जी, बेकसूर हो वीता देवी, तुम्हे चोरी करने के जुर्ब में पांच सर रुपे जुर्माना उर च्रुमाना अदान जाना करने सूरत में गयाड है एक साल होगी तुमने दरखाफ की है कि तुम सेच सोहंलाल से मिलना चाहती हो अधालत तुम्हे जेल जाने से पहले पलिस के ही रासत में मिलने के इजाज़त देती है इस यस से लिहाँ लेग Ś yaş.. इंस्पेक्टर? यह सालू भी दू से जी इसे नॉटिस बोर्ट में लगा दू ताके दूसरों को सबर्ख में यहां मैं से रिजरूम और केंटीम लगवा देता हूं ताके स्टाफ को मालूम हो जाए कि चोरी के जुर्म में रीता को एक साली खायद हो गई यह तुम? जोचा जेल जाने से पहले आपका शुक्रियादा कहता है आपके वफदारी और इमानदारी के सुरू का मज़र में तपची परना मुझे जेल न जाना करता हूं आप लोगो खुश हो रहे होंगी कि आपकी साज़िश काम्याब हो गई लेकिन दिल ही दिल में आँचान से हमें बेकुसूर हो मुझे जेल सेटकर आपने गुलाब किया है आपका जमीर आपका क्या आपकी हो? इस्पेक्टर जब हैंजी चारी है उसे सुखनलाई एक साल के लिए जेल जा रही है लेकिन बारा मीने सारी जिंदगी नहीं होते एक साल तक आप मुझे भूल जाएंगे लेकिन इस साल का एक एक पन मुझे याद रहेगा और धर्वार की सागल मैं आप से एक एक मेर ठीकी में पर चूर जाएंगे एक एक बज़ा बातों की एक एक बज़ा बातों की आज की ताजा खबर एक लड़की चोरी करतो है पकड़ी गई आज की ताजा खबर एक लड़की चोरी करतो है पकड़ी गई आज की ताजा खबर हाच जखाल अबबस्टी। क्जिए कर दो में। क्तु कर खीहां ही जैंजा है कि घृद माझ कर थो अ यहां है यहां है कि यहां है माझ अच्छे सुलूक की वज़े से तुम्हें पंदा दिन पहले रिहा किया रहा है थेंकियु साइए और हाँ तुम्हारे घर से कुई आया था कह रहा था तुम्हारी मा बहुत सख बीमार है मा? हाँ याइस जल्सुपन साप रिटा नम के लड़की रिहा होने वाली थी हाँ आजी रहा हो गए आजी रहा हो गए जहां अभी भी गए हाँ संस्तर हृू संस्तर हृू कर दो दो खोजब कर दो दो जो दो ऑो जो कर दो मा को तेरे इंसाफ में बहुत विश्वास था, बहुत शद्धा थी तेरे लिए तुने सारी जिंदगी उसे कोई सुख नहीं दिया, वो फिर भी तेरी पूजा करती रही आज उस विश्वास उस रध्धा को मैं जलाए हूँ, आज वो रीता मर गई है जो अपनी बेगुनाही साबित करने के लिए दुनिया के आगे रोई थी, चिल्लाई थी, तुम्हारी नाम का वास्ता दिया था आज दूसरी रीता ने जनम लिया है, जो इस वरेभी दुनिया का आप मुकाबला करेगी आज के बाद मुझे तेरी जरूरत नहीं, मैं इस दुनिया से अकेली लडूँगी, अकेली बदला लूँगी बदला लेना इतना असान नहीं, दुनिया बहुत बड़ी है, इसके टेरे मेरे रास्तों में आकेला इनसान तो यूही गुम हो जाए आप कौन है? शायद तुम्हें याद नहीं, आज से एक साल पहले की बात है, तुमने मुझे पुलिस से बचाय था, सुनसान गली, अंधेरी, रात, पुलिस मेरा पीछा कर रही थी हाँ, और मैंने उन्हें गलत रास्ता बताय था हाँ, तुम्हारा ये ऐसान मैं जिन्देगी बर नहीं बूलूँगा, मैंने तुम्हें बहुत ढूणा मगर तुम नहीं मिली, आद में ये मालूम हुआ, कि चोरी के जुर में तुम्हें एक साल की सजा हो गई है हाँ, मैं बेकसूर थी, लेकिन मैं चोर साबित कर दी गई, क्यूंकि मैंने अपनी इसा पेचने से इंकार कर दिया था सोहनलाल ने एक साल के लिए मुझे जेल भीजा, उसने मेरी मा की जान ले ली, मैं उसे जिन्दा नहीं छोड़ूगी, मैं उसे जिन्दा नहीं छोड़ूगी, चाहे मुझे फासी क्यों न लग जाए नहीं रिटा, कानून से खेलना तुम्हारा काम नहीं मैं चाहता हूँ कि सोहनलाल अपने ही जाल में खुद भचाए मैं चाहता हूँ कि वो जिंदा रहे और जिंदी उसे छीन ली जाए वो सांस ले लेकिन उसकी हर सांस में आ हो वो रोय चल लाय तरफे लेकिन उसे तसलित देने वाला कोई नहीं मगर आप तुमारी तरह मुझे भी उसने धुका दिया है और तुमारी तरह मैं भी उससे बदला लेना चाहता हूँ लेकिन रिटा, तुम मेरे बेटी की तरह हो मुझे पर विश्वास करो आज हम दोनों के एक दूसरे के मदद की जरूरत है मैं आपके मदद कैसे कर सकती हूँ कर सकती हो रिटा याद है पुलिस से भागते वक्त मैंने तुम एक चीज दे थी समहाल कर रखने के लिए वो तो पिक्चर पोसकार्ड थी कहा रखे थे मैंने शायद इसमें हो यह हाँ यही हो अब तक मैं इसे के लिए परिशान था जानती हो रिटा बुजर्ग कहते हैं कि दोस्ती और दुश्मनी बराबर वालों में होनी चाहिए अब तक हमारे और सोहनलाल के दर्मियान एक उची और मजबूत दिवार थी और वो थी दौलत लेकिन अब वो दिवार नहीं रहेगी यह देखा इन हीरो को मैंने अपनी जान की बाजी लगा कर समंगल किया था अगर सोहन पुलिस को खबर कर दी थी इत्तफाक से कर तुम नहीं मिल जाती तो यह इंतकाम के आग सिर्फ हम दोनों को जलाती रहती सोहन कुस के आँस तक नहीं पहुचती लेकिन अब अब यह शिरे हमारी मंजिल के राह में काम्याविते निशान बन जाएंगे आईए आईए सेर जी बंबई के इस नए कैसीनों ने पहरस की राथ को चक्तर में डाल दिया है आईए सेर जी कैसीनों एजक्षियाना आईए सेर दी इंडर काला है इसी लिए यहां हर चीज का डवल भागा है आईए सेर दी यहां की हाथ सफ़ई के चक्कर ने फज गये तो बस पर अब आणी कमधा है सेडती रौनधिगावकी देखनाओ यहां ही परियां है ՚न्मत का ना जाणा है अच्छा, तो ये भी आप पहुँचे क्या देख्रों रिटर अंकल, हमारा कसीनो सच मुझे एक खुबसूरत जाल है यहां शिकार खुद वखुद अपनी मर्जी से आभजता है खोना है वान डबल स्कॉच झुझार अच्छार rolled झुझार हाँ तुझार तुझार प्रण जिए यहां पींटी 50 मिलें यह एक मांदो हजार दिए यह फेट खमपों गॉन्धों ना को तारक को चले चलके पंटर ले या आज़ा कि आपूली के आप जो कि अखे कि वह जो बहुत दिन हुए याद नहीं किया और तुम जैसे वनरमणदू को मावुली का जाएगा जब जरूर पड़ेगा तो मेरे तुम कशला देना चाकर को अखे एक रड़ी हो आई है मैं बुर्य ग्रेट घ्लेटेस्ट में जिले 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 जिले, जिले जिले तब जबदी आउड़ीज और जेंटलमेन अब आपको एक ऐसा अजूबा दिखाया जाएगा जिसे आपने ना देखा होगा ना सुना होगा ना पढ़ा होगा एक तेज तलवार की नोग पर एक कुमल खुबसूरत लड़की जदू के जोर से सुला दी जाएगी मेरी आखो मेरी आखो मेरी तुम सो रहे हैं तुम सो रहे हैं तुम किसी की आवास लाए मेरे देदी शाबाद शाबाद वाद हाए बाप हाएnational हपाए बाइ पुल स्रे आवार पटenda पूप खूप गूप ए। कर दो टुट चुब हा चुप बदन कर लै चुनू चाँ कर अ कि अदन्दल की बारे पड़िल की बारे पड़िल कहा वा एव कि अ अबर यूश अँछाए ओधूब अबधर जो बालवन कर आपड़ दोसे भी अबर यूछाए जड़ जड़ है अबर थालाव दोसे खेड़ आपकोर आपकोर के आपकोर दोसे पार तरह जगा घड़न इंगाए कुछा भेजिए तो, आपकाले करें पुछावाद। कि यहां यहां तो एक के पचाज में बड़ने हचार मुटना यहां इसे हैं, यहां जो चप्टर ही उड़ता कर गया, जदी एकांटना आज़ें, आई। ञातला है हाँ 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 सारी जरीजन जडेन्टनर्टन्टनन, फहर इसली इसमतर इसन वाँ काबरेश कासूली आवा कि अजयों अजाई भाट बार बाट जला बार बार बंदल इजाई दू जाई जार बारrier कि अजयो बंदल बार बार बंदल कि अ फदिर्म चान रखोन आजाने जाँ ये हुसन जवाँ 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 तेरे लिए है आस लगाए ओ जानिम आजाना आजाने जाँ मेरा ये हुसन जवाँ जवाँ तेरे लिए है आस लगाए ओ जानिम आजाना आजाने जाने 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 जाना कर दो कर दो कर दो कर दो आख से मस्ती टपके है तो देखे ना दिल का सागर छलके है छलके है तो समझे ना लालालालालालाला क्यों तड़ पाए तो क्यों तरसाए ओ जालिम ना जाना आ जाने जाना आ मेरा ये खुसन जवा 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 तेरे लिए है आस लगाए ओ जालिम ना जाना आ जाने जान जान आ जाने जान जाने जाना दूर से कितनी आई हो, आई हो तुझा नेला प्यार का तुह मा लाई हो, लाई हो तुमा नेला अब ये दर्द से तु क्यों ठुकराए ओ जालिम का जाना आजाने जान मेरा ये हुसन जवा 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 तेरे लिए ख्यास लगाए ओ जालिम का जाना आजाने जान प्या ग्यार तुम से जाना आजाने जाना आजाने जाना हुस्री जाजाने प्यार वगर यारी कर दया है अच्छा तो यह है वर सेजी इसे काटियो तुम मज़ा आजाए ज़र देखो सारे पाफ की दॉलत किस तरह आपे शरीब में भरा चला रहा है अच्छा आप रहा है मनने तो काम मली गए अच्छे अच्छा पाइब अच्छा रमी खेलो भी सेच्छे वेटे तो खेलने की हर चीज खेलो अगर पाटना तुमारी जे वे सुन्दर होए तो सोलो खेली उच्छो खाली तुम खाली हम मन्जर मन्जर काट खेलो तो छुँ पन तुमारी फिजीती नहीं सकन क्यों? मुटाश कम तुमें ज्यादा देखूं ओ, हौ, हौ क्लोजिंग धाइम थी आपने तो मेरा सब कुछ लूट लिया सेची एक खेल और खेले मगर आप नहीं खेल सबते कसीनो तो बंद हो रहा है कसीनो बंद हो रहा है तो क्या अपने दिल का कमरा तो खुला छे जितनी का चांस देंगे ना? तू चलो, अपने होटल बाचलो होटल में? अकेले? ना बबा ना, मेरा तो दिल धारकता है दिल तो साला अपन का भी धारके छे अपन तो रमी खेलंगे ना? सिरफ रमी ना? देखो सेड़ जी, I'm a good girl. हुँ भी तो अच्छा शू। Don't be naughty, सेड़ जी. सेड़ जी नहीं, मुरली दर, खाली मुरली. मुरली? कैसी सुरिली आवाज है मुरली क्या? ऐसे खुश्बों तो हमारे रेशम की गडाओं से आवे छे. I told you, सेड़ी, मैं तो सिर्फ रमी के लिए आई. मैं भी तो ही कहूं सू, मेरे मकमल के खान. अच्छा, ये रमी हमेश नहीं हो सकती. हमेश? हाँ. सूरत जाकर रमी तो क्या, रमी वाली को भी भूल जाओं के. छी, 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 आईसी सूरत, सूरत में कहा. मेरी जान, रिबेका. मेरी जान, रिबेका. मैं बड़ोदा से सूरत आया हूँ, लेकिन सूरत में रहकर, तेरी मोहनी सूरत को तरस जाओं हूँ. मेरी जान, तुम कलब से चार-चे दिन के छुट्टी लेकर, मेरे पास नहीं आ सकती. मेरी, हर घड़ी तेरे इंतचार में, मुर्ली धर बंसी धर. मैं साथ अगस्त को बंबई पहुच रहा हूँ, अपनी रिबेका के पास, सिर्फ तेरा मुर्ली. वकिल सहाब, आपके सेट इन खतों में, मुर्ली धर बंसी धर से मुर्ली धर हुए, और अब सिर्फ मुर्ली होकर रहे गए. यानि, जो जो इश्क बढ़ता जाता है, आशिक का नाम खटता जाता है. ये इश्क भी क्या-क्या रंग दिखाता है. मगर सुनिये तो. सुनने लाइब तो आपके क्लाइन्ट. सेट मुर्ली धर के ये सब खत है, बड़े मंझे हुए आशिक मालुम होते हैं. बस एक आखरी खत और सुन लीजे. मेरी अपनी रबेक्का, तुम बंबई छोड़कर कोवेत जाना चाहती हो, क्योंकि तुम्हे वहाँ ज्यादा पगार मिलेगी. नहीं, नहीं, मैं तुमको कोई नहीं जाने दूँगा, तुमको कब भी नहीं जाने दूँगा. अब तुम जीवन भर मेरे संग रहोगी, हमेश के लिए मेरी अपनी. और इस पर भी आप कहते हैं, कि सेट मुर्ली धर ने इसे शारी करने का कोई वादो नहीं किया. तो क्या आप मेरे क्लाइन्ट सेट मुर्ली धर के खिलाफ कोट में दावा करेंगी? जी नहीं, हम उने फुला के हार पहनाएंगे. आप धंकी दे कर अपनी बात मुर्णा चाहती है. धंकी नहीं, वकील सहाब. केस कल कोट में जा रहा है. आपको शायद मालूम नहो, ये ब्लैक मेल है मिस लीटा. अगर ये ब्लैक मेल है, तो आपको पुलिस के पास जाना चाहिए. आप अच्छी तरह जानती हैं, के स्वेट मुर्ली दर एलेक्शन लग रहा है. इस किसम की पुब्लीशिट लिए उससे काफी लुक्सान पाँ सकता है. पुलिस इसे राज भी तो रख सकती है. वो रहा टेलिफून. नमबर वन, सिरो, सिरो. अच्छी तरह जानती हैं, के स्वेट जी ने आपसे शादी का बादा नहीं किया. बादा? वो तो शादी की पकी तारिक बताने वाले थे. क्या उन्होंने लिख कर दिया था क्यों आपके सादी करेंगी? ये सप्रेम पत्र मेरे होने वाले पती सेट मुडली धर्ने लेखे हैं. आप शूइट, आप शेकिन के साथ कह सकते हैं, के सेट जी ने आपसे शादी का बादा किया था? मैं कासम खाकर कहते हूँ, मेरा मुडली मुझसे जूट नहीं बोलता. He's so nice, so cute. सुना आपने, ये अदालत में कसम खाकर कहेगी. मैं भरी अदालत में मुडली का हाथ पकर लूँगी. मैं ये मामला निक्टाने आया हैं, आप लोग को क्या चाहिए? मुझे फिरा मुडली चाहिए. और अगर वो ना मिल सके, तो जैसे हमने आपसे पहले ही कहा, और ब्लैक मेल के जुर्ब में साथ साल जेल जाओ. No, thank you. मैं तो कहता हूँ कि आपस की बाद आपस में निपट जाए तो अच्छा है. नहीं चुनी भाई, कानून की बाद कानून से निपटे तो अच्छा है. आप कल शाम के चार बजे हमारे वकील मिस्तर धीरुबाई पटेल के आफिस में मिलिए. ठीक है. वकील साथ, आप अपने निशानी वाले नोट तो भूली गए? कमाल है रीटा, तुम्हें कैसे मालम हो गया, कि वो नोटों पर कुछ निशान लगे हुए थे? एक साल जेल में रहकर बहुत कुछ सीख लिया है रेबेका. अब मुझे पता है, कि ब्लैक मेल क्या है और कानून क्या? जो चीज कानून से हासल हो सके, उसे ब्लैक मेल जैसे खतरनाक तरीके से हासल करने का फाइदा? एकसलेंट, एकसलेंट, वाकरी तुम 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 बदल गई हो, अब वो तीन साल पहले वाले रीटा नहीं नहीं? राजपाल जैसे लड़के का दिल वही लड़की जीत सकती, जो हर लहासला जवाब हो कश्मिर के लिए कल की सीटे रिजर्व हो गई है, वहाँ तुमारे रास्ते में एक छोटी सी रुकावट है, और वो है सोहनलाल के मैनेजर की लड़की तुम सुन रही हो ना? आप रुकावट की बात कर रहे थे ना? आपके होते हुए कोई भी रुकावट मेरा रास्ता नहीं रोक सकती गुट, राजपाल जवान है, और जवानी में दिल बहता हुआ पानी होता है, जिसका रुक जिधर चाहो बदल लो तुम राजपाल के दिल और दिमाग पर बिजली की तरह गिरो, उसे सोचने समझने का मौका नो दो क्याद रखो हमारी जीत इसी में है, कि वो तुम से शादी कर ले, तुम उस घर की बहु बन जाओ, और उस खांदान की इज़त कहलाओ उसी दिन से मारे इंतकाम शुरू होगा, उस दिन के लिए मैं भी बेचैन हूँ लेकिन इतना ख्याल रखना, राजपाल काफी खूबसूरत जवान है, लड़कियां उससे मिलने के लिए बेचैन होती है लड़का मासुम नज़राता है ना, लेकिन फिर भी वह हमारा दुश्मन है, हाँ, जारेलाद रेका, अगर तुम चाहो तो राजपाल का ये तक्ट्टू के बैठावर तक्ट्टू, तेको पहले क्या सरकस करना जाता वाँ, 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 वाँ वाँ के लाँ, जो मूँ फाल के बियर पी रहा है अब देखो, रोज की तरह लुड़कने वाला, हाँ, हाँ, हाँ ये स्चक्र में है कि राजपाल इसकी बेटी से शारी कर ले इसे अपनी दुलहन बना ले और ये भी सोच रहे है कि खूबसूरती में मैं क्या कम हूँ, ये देखो लेकिन अफसोस है कि बेचारी के सपने पूरे नहीं होंगे भीटा, हमारा मकसुद इंतकाम और जब तक तुम प्यार चता कर राजपाल से शादी न कर लो हम कामयार नहीं हो सकेंगे गीत तेरे साज का तेरी ही आवाज हूँ गीत तेरे साज का तेरी ही आवाज हूँ तू भी मेरा साथी बन जा मैं तेरी हमराज हूँ गीत तेरे साज का तेरी ही आवाज हूँ तू भी मेरा साथी बन जा मैं तेरी हमराज हूँ गीत तेरे साज का तेरी ही आवाज हूँ तेरे साज का तेरे साज का तेरे साज का तेरी ही आवाज हूँ कर दू रिजू हूँ पूलकार आवाज किए आवन गसちゃ रिजए। जा मिलके वात ले हूँ क्या जा मिलके वात ले हूँ क्या खुशया क्या दूनandin वी cheg केतागा तेरी कश का धूल hecho क्या क्या किया जां आव लोगको हूँ तन्हा तन्हा ये का जहर पे क्यों हम तू मेरे जीवन का पंची मैं तेरी परवाज हूँ गीत तेरे साज का तेरी ही आवाज हूँ तू भी मेरा साथी बन जा मैं तेरी हमराज हूँ गीत तेरे साज का तेरी ही आवाज हूँ लुज एक तेरी हमराज हूँ तंद का परसे का तेरी हम उन्हाय एक साज का तेरी ही मेराज हूँ हो सारे उमर का ऐसा हो जो दिल का साथ नहीं हो सारे उमर का ऐसा जीते जीना होंगे जुदाएं आज मिले जो हाँ तो मेरी सासों का मालिक मैं तेरी दम साज हूँ गीत तेरे साज का तेरी ही आवाज हूँ तू भी मेरा साथी बन जा तेरी हमराज हूँ गीत तेरे साज का, तेरी ही आमाज हूू। अबस न शाद देख्लिया, तुमार तरफ देख्ला तव्या-पॉ तुमार तरफ देख्लाए एवाह, तुमार तरफ देख्लाए गीनता, गीनता, गी जट गपता. गैसी है, गीनता. वाँना जिए वाँने. ये जीप आपकी हैं? बहुत अच्छा गाती हैं आप मैं समझा ये आवाज किसी इंसान की नहीं हो सकती तो किस की हो सकती है? किसी फरिष्टे की मैंने सोचा इन हसीन बादियों में सैर करने के लिए आसमान से कोई हूर उतराई है सच पूछिए तो आप भी किसी हूर से कम नहीं आप भी काफी खुबसूरत जवान है क्या ख्याल है आपका? यकीन मानिये लड़कियों के मामले में काफी खुश्खिसमत रहा हूँ लेकिन आज तक किसी हूर से वास्ता नहीं पड़ा अच्छा हुआ पास्ते निभाने मुश्किल हो जाते है मुझे नीचे तक छोड़ दीजिगा हाँ हाँ जरूर आप इतनी सुबह अकेली आई हैं आप जो है जीप नहीं चलाईगा सामने देख कर चलाईए कहीं? आप साथ हैं ना उतको सुदूर है अजनभियों पर विश्वास नहीं किया करते है तिल कर बैठा है ओ जीप रोखिये मगर क्यूँ? आपका दिल तो बड़ी तेजी से धड़क रहा है कमजोर दिल वालों के साथ बैठना अच्छा नहीं कहां रहती है? दिल की धड़कनों में फिर कब मिलेंगे? जहां आप चाहें कब? जब आप याद करें अरे चल मेरी बेगाम मेरी लेला मेरी परी मेरी हूर घोडी भी मेरे साथ चलने को तयार नहीं मालम होता है और अवरत जात को ही मुझसे नफरत है ए घोडी खाली है? बिलकुल खाली घोडी एकदब खाली यह स्वेट लेटल सुल छहांकरें त्राठीय खाली है परद्राए्यह दुसरी घोडी जएया आपको इस वेर मेरी यहा कि मेरी इजीम के लिए कहाता दूसरी घोडी मेरी फ्रेंड के लिए यहाई परण इजतरी मेरी घोडी विगहा दाए ज़्यवा कि एतर भार except के पंजय मैं नी चिरिऍया ठेरा ओलु रोलुकुल यह को है तो बरुद्स कर देखकर ज्यमादा भी शर्मान scholarly उसने तो मैं जरूर छपड़ भारा होगा यही तो डिफरेंस है प्यारे आज हमें जिन्दगी में पहली बार महसूस कर रहा हूँ कि मैं You are in love? बिल्कुल वो मेरी जीप में बैठी मेरे पास यही उचपा यहां तो द्रख्ती द्रख्त है यहां तो कोई दिखाई नहीं देता तुमने उसे यही छोड़ा था क्या? इसी पुल पर लेकिन मुझ ठीक है सी क्या आज के पर थे वो क्या बादलों से उत्री थी तुमने उसे पैदल चलते देखा था क्या? पूरे पैदल नहीं चला करती प्यारे पूर्ति है आसमान पर हवाओं में बादलों की तरह तुम यही ढरो मैं खुद देख याता हूँ उरती है हवाओं में बादलों में देखो वो थी तो लड़की ना इसमें डरने की क्या बात है मैं खुद इंक्वारी करके आता हूँ मस्तर बचके जाएगी कहाँ वो लड़की नहीं है वो क्या है वो क्या है आपकी सांस क्यों फूल रही है आपके लिए कितनी दूर से भाग कर आ रहा हूं मेरे लिए हाँ अभी अभी आप उस पहाड़ी पर थी और अभी पहाड़ी पर आप होश में तो हैं शायद नहीं आप हर जगा मुझे निजर आती हैं शायद आपकी आँखे आपको दोखा दे रही हैं आँखें दोखा दे सकती हैं लेकिन दिल नहीं क्या फिर तेजी से धड़कने लगा इतनी जलती इतनी खरीब आ जाएंगे मैं सोच भी नहीं सकता था बिजली जब गिरती है तो सूचने का मौका नहीं देती बादर अगर बिजली को पहले उसे निकलना ना दे तो आज शायम को आप क्या कर रही हैं आपकी क्या फर्माइश है जेलों किसार को चलें सोचेंगे मचली जब काटे पर लग जाये रस्ती धीली छोनी परती है मेरा ख्याल है राजपाल को आज अन्पजार करने पर उसे इस बात का ऐसा दलाना जरूरी है कि तुम्हें पाना इसना असान नहीं अरे भाई आजाएगी चलाओ है पेशेंस जल्दी करो देखा डैडी वो जान बुझकर मुझसे दूर भागता है जरूर कुछ डाल में काला है रोना काम है बच्चों का बीटियामा ऐसा चक्कर चलाओंगा जितना काला है ना राव सुपइद हो जाएगा आप बैटो शिकारे में संबल आप शाबाज बैटो को आप चालो भाई आई ये कुछ बात हुई अबे ओ मॉबबत के मरीज उसे ना आना था न वो आई उस फूर को तो समाल जब बंबई से तिरे लिए आई है वो देख वो और उसका बाप शैद हमें ही जून रहे पाजिया आयँ दुछे करे वाला आयँ तुम देखना ये अत्नी बैटी तेरे सर पे बां रहे तो तुम तो ते चलाऊ चलाऊ और चलाऊ आयँ आयँ जल्दी अब सरा आरम सेंगि अच्छा वाब गर गए, कोपड़े सारी सारी ही हो गए, मैं अपनी इचक देड़ी हो। हः हाई मिल गई मसाा की अहँ today म Eigत वह महा एंन किय其實 मृंटे में रहा नहीं मिल गई मेरी मृंटे मीन की रहा नहीं मिल गई इत्से लिए जली क्या है, सांस तो लीजिये मैंने सोचा, एक ही सांस में पुछ लूँ सांस क्या भरोसा, कब रुख जाए मेरा नाम पंडीत प्यारे लाल है प्यारे हाई हाई हाई, दुख टटगे सारे, हाई प्यारे मेरे जवाक उड़ी थे, मिल गई, मिल गई, मिल गई, मिरे मंकिर क्या फैसला किया दिल ने? जिन्दगियों के फैसले इतनी जल्ब नहीं हो जाते मैं आप और सबर नहीं कर सकता सबर का फल हमेशा मीठा होता है मेरी किसमत का फल मीठा है, मैं जानता हूँ आपने वो है आप नहीं तुम तुम हम तुम हमारे लिए तुम हमारे लिए फिर जमाने का क्या है हमारा नहो आपके प्यार का जो मिले आसरा फिर कुदा का विचे शक सहारा नहो हम तुम हमारे लिए तुम हमारे लिए तुम ही हो दिल में तुम ही हो मेरी निगाहों में करू ना आरजु करू ना आरजु मरने के बाद जन्नत की अगर यह जिन्द की गुजरे तुमारी बाहों में तुमारी बाहों में प्यार के चांद से रात रोशन रहे तुम हमारे लिए तुम हमारे लिए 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 नजर नजर से कदम से कदम मिलाए हुए चले हैं वक्त की रफजार का धुराए हुए बहार पूछ रही है बहार पूछ रही है जमन के पूलों से ये कौन आया के तुम सब हो सर जुकाए हुए सोच में फूल है हम अगर चल दिये फिर जमन में कभी ये नजरा नहो हम तुम्हारे लिये तुम हमारे लिये फिर जमाने तक क्या है हमारा नहो आपकी प्याने का जो मिली आसिदा फिर खुदार का भी पिर शक सहादा नहो हम तुम्हारे लिये तुम्हारे लिये हम तुम्हारे लिये तुम्हारे लिये रख़िए थाई दीचिए बढ़ा थाई भीड़ा थाई बाद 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 करणी अ अलो रिटा यू अलो अंकल अंकल ये मिस्टर राजपाल है आप नहीं रहते हैं जी नहीं मैं कश्मीर हर साल चुट्टियों के लिए आता हूँ इसका मतलब है कश्मीर सापू काफे दिल्चस पी है ऐसे कोई बात नहीं जी चाहता है मैं हर साल योरोप जाओं सारी दुनिया घूमाओं लेकिन मेरे डैडी मुझे हिंदुस्तान से बाहर नहीं जाने देते वह मुझे इतना प्यार करते हैं मुझे उनकी बात मानने ही पड़ती है वैसे कश्मीर उनके ख्याल में दुनिया के सब से एच्छी जगे है आपको नहीं लगती है तेर असल बात ये है, इसी साल किश्मीर मुझे बात पसंद आया इस साल क्यों? कोई आसबात है यह नहीं मतलब है, मुझे कुछ काम याद आगे, मैं चलता हूँ, नमस्ते बाई ललगा वाकर मासूम और शरीफ है, लेकिन क्या किया जा है इसका बाप भी ऐसे था रिटा, मैंने सबसे ग्यारा दोस्त, ऐसा दोस्त जिसके लिए मैंने जेल जाना तक गवारा किया था जेल? हाँ रिटा, आसब 20 साल पहले की बात है, हम और सोहनलाल बिजनेस पार्टर थे एक दिन, हमारा जार्ज रंगोनपोर्ट पर लगने ही वाला था, क्या? अब तो बुरी तरह से पकड़े के सोहनलाल वो देखो, पुलिस बुट पिछारेगा मेरे ख्याल में सारा माल पानी में भैंग दू क्या कह रहे हैं, सारी जिंदेगी भैकी कमाईया है, कुछ ऐसा सोचो के माल भी बच्चा हैं लेकिन और ना हम दोनों रंगोनपोर्ट में सारी जिंदेगी सर्थतर हैंगा और हमारा बच्च रंदोस्थान में तो फिर किया क्या जाए, हम दोनों में से एक को तो हिंदुस्तान पहुंचना चाहिए तुम तो जानती हो, हिरलाग, मैं अपने चचा की सारी जदाद का अकेला हकदार हूँ अगर मैं किसी तरह हिंदुस्तान पहुंच किया तो मैं तुम्हारे बीवे बच्चे की देख भाल कर सकूँगा और अपने बच्चे की भी पुसूर तो मैंने किया है ये कैसे हो सकता है मैं तुम्हें काम करो तुम किस तरह यहां से निकल जाओ सिर्फ मेरी बीवे बच्चे का ख्याल लगना मैं तुमसे वादा करता हूँ तो जाओ अगर मैं हिंदुस्तान पहुंच किया तो मैं तुम्हारे बीवे बच्चे की पूरी तरह से देख भाल करो मैं समस्ता हूँ मैं तुम्हारा जुर्म अप्रेसर पर ले लेता हूँ, तो फिर मैं जाओ। जेल काटने के बाद, जब मैं हिंदुस्तान वापस आया। तुमने मुझे हमेशा जूट बोला है, हमेशा धोका दिया है मुझे। अगर कल तक हुंडी की पेमेंट न होई, तो मुझे एक्ष्य। फिरा लाल, तुम बर्मा से कब आये। अब याश्वार लाल, जहाद सुतर के सीधा तुम्हार पास आ रहा हूँ, कैसे हो, बड़ी शांदार कोटी बना ली अब तो बहुत खुशी हुई तुमसे मिलकर, मैं कुछ बिस्नस की बातों में मस्रूफ हूँ, तुम बाहर बैठो गए। मैं तुमसे बाद में मिल लूँगा, मैं सिर्व इतना पूछना चाहता हूँ कि मेरी भीवी कैसी है, मेरी बच्ची कैसी है। मैं इन से निपट लू, तुम बैठोगा। हाँ, वो तु निपट लेन, एक काम करो, किसी को मेरे साथ भेज़ दो, मैं घर चला जाओ, बाद मैं तुमसे मिल लूँगा। क्या बात? देखो हेरलाल, मुझे मालूम नहीं कि तुमारे बाल बच्चे कहा है। क्या मतलूम मालूम नहीं? दरहसर मैं कुछ इतना मस्रूफ रहा हूं कि मुझे वक्ती नहीं मिला कि किसी सूरत से मैं वक्त नहीं मिला। सौहनलाल, तुम्हें बचाने के लिए मैंने अपनी एकनी जिन्दगी जेल में गुजार दी और 18 बर्स में तुम्हें जरा सा वक्त नहीं मिला कि मेरी बीवी और बच्ची कोशिश तो बहुत की कई दफ़ा कोशिश की लेकिन आखिर मुझे भी तो पचासों काम हैं। पचासों उल्जने हैं। पुल जिन नहीं सौनलाल। रुपए कमानी के लालच में तुम भूल गए कि तुमने मुझे वादा तुम मैं सौन फरामोशू तुम कमी नहीं हैं। अब तुम आगाए हो जो अपने बाल बच्चों को ढूनो। और अगर दोचासों की जरूत है तो यह लोगत। मैं ढूनों और तुम समझतों के इन दोचासों रुपए में मुझे वाद खोई हुए जिन्दगी मिल जाएगी जो मैंने तुम्हारे लिए खो दिया तुम्हारे लिए बर्भाद कर दिया। सौनलाल। जिमादे सौनलाल। जिटा मैं मैं कभी सोच भी ने सकता था कि सौनलाल मेरे साथ ऐसा सुलुक करेगा। उसी वक्त मैंने फैसला कर लिया। चाहे मैं खुद बर्बाज हो दाऊं। सौनलाल से बतला लेकर ही रहुगा। जिटा कई तुम्हारे कदम न डगमका जाए। जिटा है आप तो अपने घर के सिजावत में लगे हुआ हैं और मेरा घर बिल्कुल सूना हो जाने वाला है पांकेलाल लड़की को बाप का घर एक न एक दिन छोड़ना ही पड़ता है रसी दर धिली करो अजी रसी तुमाने बहुत धिली रखी थी राज नहीं पकड़ी अब इन्दू में क्या होगा अजी बाप हो तुम कश्मीर में रहकर भी तुम्हारी बैटी ने तुम्हें कुछ तुम्हें लड़की है आज कल के लड़की खर कोई बात नहीं लड़की राज को पसंद है तो मुझे भी पसंद है आज रात यहां पार्टी है चलो मेरा हाथ बटाओ अचारी आचारी आचारी अलम झालम च्छोग तुम था कि अ sicاز यहां एक मेरा थबस पस्साशब के अ कुम्हें साध्न कुम कर सत्क इजास्ब राप तुम्हें जो आड़ही र्ले Sharpe क stood... मुटतों से मेरी खाइश्टी कि घर में बहू है लेकिन बहू इतनी सुन्दर होगी जिसका मुझे गुमान्टू नहीं था तू बड़ा खुश्किसमत है बेटे जाओ इसे महमानों से मिला मुझे जिए लेकर नहीं है तू रू जिसे मिलाओ भूदा खुकर सिक्वाइश्टी जगे सिवच्णी तू तू इस अईतनी तू एक उप्टे लिए तू देल का जिए का बता कब तो दो बैखा बैखा जिराज बैखा बैखा जराज देन के सगनगी पशमीर पेजरे क्या था अजी साहब जब कशमीर जाने वाले हवाई जाहदों की फ्लाइट कैंसल हो जाती है वहां के मौसम पर कोई ठीकाना नहीं है तो फिर वहां पर की हुई मेल मुलाकात के चक्तर का बला क्या भरोशा मेरे सेड़ जी पार्टी वड़ी जोरदार हो रही है अश्या लगता है जैसे इस लड़की को कहीं देखा है पैशानी सूरत दिखती है लड़की अच्छी है अरे अच्छी क्या बहुत अच्छी है बस एक ही है कि वावा मैं कहता जवाब निए इस लड़की का बांके बहार लाए हो राज यह मेरी तरफसे अपनी मंगी तरको देट यह ड़की तरफसे तोफा वेफलिश्स पुच्छी टारिश्स में की तो क्या यहार ओड़का तुम्हारी गेम में आगया इंस्पेक्टर साथ मेरे ख्याल में से पुली स्केशन ने आई यह नहीं नहीं, मैंने कोई चुरी नहीं की सेड़ जी, मुझे तो कश्मीर में ही शक पढ़ गया था कि इस लड़की ती पीछे जरूर कोई चक्कर है, आज इस हार ने वो चक्कर पूरा कर दिया, यह वही लड़की है जो हमारे स्टोर में आज से तीन साल पहले काम किया तर्टी थी, और आपने इसे एक साल के लिए जे राजू, यह लड़की जो है, शायद मैंने क्या हुआ रही था, तुम ऐसे क्यों चली आई, अच्छा हुआ तुम आ गये, यह लो, यह क्या, जरूरी नहीं कि हर मुसाफिर को मन्जिल मिल जाए, ओके राज, क्या हो गया तुम्हें, किसी ने तुमसे कुछ कहा, तुम्हारे डैज ने तुमसे कुछ नहीं कहा, नहीं कि दो, नहीं कहा, तु कह देंगे, तुम डैजी से गह फरादी क्यों हो, जाने क्यू डर सा लगता है, जैसे वो यह शादी नहीं ही होने देंगे, मेरी डैजी ऐसे नहीं है, तुम यह वहम अपने दिल से निकाल दो, वो और पही उंकार नहीं करेंगे, और अगर उन्हों ने इंकार कर दिया, तुम फिर भी मुझसे शादी करोगे। रीता, तुम्हें मेरे प्यार पर विश्वास नहीं। बाप और बेटे के प्यार के बीच, मेरा विश्वास डगमगा गया है। इस से पहले कि तुम को ये मजबूरी बताओ। पहतर यही है कि मैं ही तुम्हारे रास्ती से हच जाओ। तुम मेरे अम्तिहान ले रही हो। मजबूरी का बहाना कमजोर इंसान लगाते हैं। मैं उन्हें इंसानों में सनही हूँ, जो हम सफर बनकर साथ छोड़ दे। मैं शादी तुम ही से करूँगा। अभी। उस लड़की ने ये देखकर के राज आपका एक लोता बेटा है सारी जाइदार का अकेला वारिसे बस। उसने पीचकर चला जो। इस चक्कर में तो हमारे खानदान की नाक काटते है। सेर जी, नाक तो उस दिन कटेगी जब वो बहु बनकर यहां आएगी। ऐसा कभी नहीं होगा। सेर, देखिए, होने को तो सब कुछ हो सकता है, मैं तो कहता हूँ, खैरियत इसी में गुजरी कि अभी तब कुछ हुआ नहीं। अगर आप चाहें तो उस लड़की को राजसे से हटा लिया जा सकता है। इस साफ जाहिर है कि उस लड़की को आपके बेटे की परवा नहीं रुपए की जरूरत है, आपको रुपए की परवा नहीं अपने बेटे की जरूरत है। बस चक्तर तो यूँ चल जाएगा। मा, तेरी चिता के सामने खड़े होकर मैंने कसम खाई थी कि तेरी मौत का बदला जरूर लूगी। आज मैंने उस रास्ते पर अपना पहला कदम उठाया है। सोहनलाल के बेटे से शादी कर ली है। उसने बेटी से माँ छिनी थी। मैं बाप से बेटा छिन लूगी। सेट सोहनलाल आप से मिलना चाहते है। सेट सोहनलाल सेट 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 सी। सेट सेट सिए। मुझे आप ही डाइज करां था। मैं चांती थी। आप मुझे आशिरादे में जरूर आईए। आगर मुझे पहले मालूम हो जाता कि तुम वही लड़की हो जो मेरे हाँ नौकर थी, तुम्हें मंगनी कभी न होने देता है। मंगनी तो हो चुकी सेटची, और आप। ये शादी नहीं हो तुम बंबई छोड़ दोगी और फिर कभी मेरे बेटे का मून ही देखो। शायद आप समझते हैं, मैं अभी तक आपके स्टोर की नौकर हूँ। नौकर नहीं तो क्या हुआ, हर एक शफ्ट की एक कीमत होती है जिस पे वो बिक जाता है। आज मैं भी तुम से एक सौदा करने आज हूँ। लेकिन मैं सौदा करने के मूड में नहीं। मैं एक इंसान हूँ सेट जी, दुकान नहीं। लेकिन आपका भी कोई कुसूर नहीं। आपने जिंदगी में सिर्फ दुकाने देखी हैं, इंसान नहीं देखे। पचास हजार का चेक लिख दू। पचास हजार आप मुझसे ले जाएए। एक लाख, दो लाख, तीन लाख, चार लाख, ये लुद। और आप मेरे बेटे की सुरत का भी मत देखना। कितनी अजीब बात है, जब मैं मासूम और बेगुनाह थी, तो मेरी बीमार मा के लिए चार सर रुपे का एडवांस न दे सके थी, और आप, जब कि मेरे माथे पे जेल जाने का कलंक लग चुका है, आप मिसे चार लाख दे रहे हैं, ये मेरे जेल जाने का एड़ान है, ये मेरे मा की मौत की किमत, आप जा सकते हैं। तो तुम चाहते हैं कि मेरे राज को सब कुछ बता दूँ? आप क्यो तकलिफ करेंगे, मैं उसे खुद बता दूँगी, कि चोरी के जुर्म में मैंने एक साल जेल काती है। तुम उसे कुछ नी बताओ, राज मेरा कलोता बेटा है, आज तक मैंने उसकी कोई बात नहीं टाली, मैं जानता हूँ कि वो तुम्हें चाहता है, अगर उसे तुम्हारी असलिएत का पता जलिया, तो उसके दिल पे क्या गुजाएगी? हलो रेटा, डैडी, आप यहाँ, मैं तो समझाए आप गॉल्फ खिलने गए होंगे। राज, तुम्हें अपने डैडी को अभी तक खुश ख़बरी नहीं सुनाए? कल राट न घठ देर से पाच्चा, और आप सुवा जली निकल आएगे। डैडी, कल राट हम दोनों में शादी कर ली है। क्या? मैंने सेट सोहनलाल के बेटे राजपाल से शादी कर ली है। शादी? ओ, फिकर मत कीजिए, मुझे आपकी इस अज़त का पूरा ख्याल है, शाम के सब अख़वारों में हम दोनों की तस्वीरें चप जाएंगे। तुझाल यहां तक पहुंच चुका है। यह इसकी खतरनाग चाल है बेटा। इसे कह दो कि तुमने इसे शादी नहीं की। यह सब जूट है। अब देरी, यह सब सच है। यह सच नहीं है। मेरा बेटा एक चोड से शादी नहीं कर सकता। मेरी बहू की माते पे हीरों का ताज होगा। जेर की सदा का धबन है। जेर। हाँ बेटा। यह इसका सलीरूप नहीं जो तुम देख रहे हैं। यह मुजरिम है, इसने एक साल सजा काटी। यह जूट है। यह सब जूट है। रिता, कह दो कि यह सब जूट है। यह सच है। मैं कहता हूँ यह सच नहीं है। डैडी, आपको थोका हुआ है। यह मेरी रिता है, मुजरिम नहीं। अदालत में मेरा जुर्म साबित कर दिया गया था नहीं यह नहीं हो सकता यह नहीं हो सकता यह नहीं हो सकता डैडी यह नहीं हो सकता यह नहीं हो सकता देखा कितना दुख पहुचाया है तुमने इसे दिल तोड़ दिया उसका खबराये नहीं सेट जी, ये किसी खरीब का दिल नहीं, जो एक बार तूटने पर हमेशा से सकता रहेगा अमीर आदमी के सीने में दिल नाम की कोई चीज नहीं होती अगर आपके पहलों में दिल होता सेट सोहनलाल, तो उस दिन मेरे बेगुना हासों पर पिगल उठता, मेरी बेचारगी पर रोटता अगर आपके सीने में दिल होता, तो शायद आज मेरी माँ जिन्दा होती और शायद आज आज आपको अपने बेटे के दिल तूटने की आवाज ना आ दी लेकिन उस वखट आपका वख़ था और आज वख़ मेरा है इस दिन के लिए मैंने तीन साल इंतिजार किया है तीन साल तक बदले कि आपको दबाती आई हो आखिर आज मैंने आख की बेटे से शादी कर ली आज से मेरा इंतकाम शुरू होता है तुमने मुझसे शादी की है क्योंकि तुम उच्छे प्यार करती हूँ मैंने तुमसे कभी प्यार नहीं किया तुम जोट बोलती हो मेरी तरफ देखो और कहो कि तुम मुझे प्यार नहीं करती, मैं तुम से प्यार नहीं करती, कोई बत नहीं, तुम मेरी बीवी हो, तुम मुझे प्यार करने लोगोगे, मैं तुम से कभी प्यार नहीं कर सकती, क्योंकि तुम इलके बेते हो, आखिर तुम्हें क्या हो गया, बेटा, एक लड़क कि को जेल भेजेंगे और चाहेंगे कि वो फुरिष्टा बन कर निकला है मैं नहीं जाना जाता कि तुम क्या थी करीटा मैं तुम से प्यार करता हूँ सिर्फ तुम से तुम जो आज हो भूल जा तुमने क्या किया था भूल जा तुम से क्या हो गया था आज के बाद तुम एक शरीफ लड़की हो, एक शरीफ बीवी हो, एक शरीफ खांदान की पहुँए यह नहीं हो सकता, यह कभी हमने खांदान की अज़त नहीं बन सकते मैं इसे प्यार करता हूँ मैंने से शादी की लेकिन ये एक चोर है दो के बाद है कानून के निगाओं में मुझरिम है वाह चोर तुम लोग बनाओ और मुझरिम का खिताब हमें मिले इस जब तुम लुटो डाकू हम कहलाए किसी की बेबसी का मजाग तुम उड़ा और शेयतान हम समझे जाए नहीं से शेफ सोहनलाल मैंने अपनी बेगुनाही साबित करने के लिए मिन्नते मांगी मैं रोई थी चिलाई थी लेकिन आपने मेरे नाम से मासुम्यत और बेगुनाही का पट्टा उतार कर उसकी जगए चोर और मुझरिम की तख्ती लगा दी कानून ने जेल में मुझे एक नमबर दिया था आज उस तख्ती उस नमबर उस पट्टे के साथ मैंने मुटे मुटे लफसों में आपका नाम भी लिख दिया है आपके खानदान का नाम तुम साबत कर सकते हो कि वो कभी जेल नहीं गए मिटा सकते हो पुलीस के रिकार्ड में जहां चोरों की लिस्ट में उसका नाम लिखा हुआ है फर्ज करो कल तुम्हारी बीवी को पुलीस स्टेशन बलाया जाए और उसको चोरों की लाइन में शिनाख के लिए खड़ा किय जा जाए तो तुम क्या करोगी बरदाश्का सकोगी बेदेती तुम चाहते हो कि मैं इसलिए खामोश रहो कि मेरे बेटे को महबत हो गई है प्यार हो गया है यह नहीं हो सकता आज के बाद तुम उसे कभी नहीं मिलोगे और उसकी शकल तक भी नहीं देखोगी मगर डैडी शाम को पाटी के लिए सब को इन्वाइट कर चुका हूँ आपकी दोस्तों को भी तो क्या हुआ फॉरण कैंसल कर दो माफी मांग लो सबसे मगर डैडी मैंने उससे शादी की वट ना से चोरों की तार बगार किसी को बताए चुक कर गुना होता है शादी नहीं कल तुम किसी कोठे पे बैशने वाली का हाथ पकड़ लो तो क्या मैंसे अपने घर की इता समझ लूँगा वो इस घर में बहू बन कर नहीं आ सकती बहू तो आपकी बन चुकी है आपके बैटे ने भगवान के सामने उसका हाथ थामा है मगर मैं उसे पहू मनने के लिए तयाद नहीं है जब तक मैं जिन्दा हूँ तो इस घर में नहीं आ सकती ये मेरा आखनी फैसला है ठीक है अगर आपके यही फैसला है तो हम यह नहीं रहेंगे वो बत दसीर कहलाते हैं जिनके सर से माबाग कसाया उच जाता है लेकिन ऐसे भी बतसीब है जो माबाग होते हुए बिनका प्यार नहीं पासकते है राट जी मेरे लिटी डाडी यह है रीता के अंकल मिस्टर ही रलाट बड़े खुश्या आप शॉन राट जी कुछ महिलाएं तुमसे मिलना चाहती है वो खड़ी है तुम यहाँ कैसा रिटा मेरी भती जी है दरसल मुझे आपसे पहले मिलना चाहिए था लड़की वालों में से उन लेकिन क्या करो रुपय कमाने के उल्जिन में वक्त ही नहीं मिला सुना है कि आप रंगून में थे लेकिन किसी दोस्त ने आपको धोखा दे इसलिए चले आया है यकिन कि जी आपकी जगा मैं होता तो सब बदला जरूरी है किस दाइए तुम्हारे साथ आया है तुम्हारे से जानते हैं बहुत अच्छे आदमी है मैंने कश्मीर में मिला था क्यों क्या बात है यह मेरा पराना दुश्मान नहीं तैडी यह तो रिता के अंकल है खलत है साथ शेरी तैडी तैडी रिता बहुत अच्छी लड़की है रिता यह हार कितने का है चालिस हाजार का हीरो का है सरसंभल के रहना मुझे हार चुराने के जुर्म में एक साल जेल भेजा गया था साच रिता यह क्या कर रहे हूं इंट्रॉडक्शन दे रहे हूं छूट बोला क्या पूछ लो अपने तैडी से भगवन के लिए चुप रहे जाओ चुप रहे हुआ हुआ है जँ उनाँ और भेजाँ झेए इनाँ के यह के भी के यह कैसे रहू चुक के मैने पी ही क्या है हो अभी तक है बाकी और जराती देदेशा की और जराती ओर कैसे रहूं चुक के मैने पी ही क्या है करते हैं मुद्दो की प्यास आज एक जाम बन गई ये खुशी की शाम शाम में इंतकाम बन गई जो बात हम में तुम में थी वा बात आम बन गई कैसे रहू चुप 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 कैसे रहू चु पता है तुम को राज क्या है मेरे सुरूर का के इस सुरूर में जरा सरंग है गुरूर का जो मैंने पी तो क्यों नशा उतर गया हुजूर का और जरा सी देशा की और जरा सी कैसे रहूं चुप कैसे रहूं चुपके मैंने पी ही क्या है खोशा भी तक है बागी ही और जरा सी देशा की कैसे रहूं चुपके मैंने पी ही क्या है खोशा भी तक है बागी और जरा सी देशा की कर जरा सी रहाँ है अजरा सी देशा की और जरा सी देशा की कर देशा की ए! अंकल, मुजे कर लेचले चले रोचले करते हैं अधक्यों रोटर, बढ़े जागाड़ी शिक्राणा किसी को भी शक नहीं हुआ कि मैं तुम्हे विश्की नहीं पानी में लेखोकोले दे रही थी आजाज़ा तुम्हें आपके शक्राणा आजाए आजाए बाराइ बाराइ तू? यहां क्यों आये हो? चले जाओ यहां से शराब का खुमार अब तक पाखी है? यह खुमार अब नहीं उत्रेगा जिन्दगी भर का रोग है शाम कुझो कुछ भी तुमने किया है उस पर शर्मिन्दा नहीं हो क्या? कोई भी शरीफ पभू कांदान की इजद को यू रुस्वा नहीं करती इजद? यह खरीब लोगों की जबान तुमने कहां से सीखी? राजपाल किसी दौलत मंद, किसी सेट की इजद कभी रुस्वा नहीं होती इजद लुटती है एक 200 रुपे महवार कलक की इजद पिकती है एक लाचार पे सहारा खरीब लड़की की सेट सुहनलाल की इजद कैसे रुस्वा हो सकती है? जानती हो, उस फंक्शन में डैडी के सारे दोस्त, शहर के सब बड़े-बड़े लोग मौजूद थे डैडी को तो सारी रात नीन नहीं आएगी सच, मुझे खुशी हुई बहुत खुश हो सुनकर कि मेरी वज़े सेट सुहनलाल को सारी रात नीन नहीं आएगी तो मैंने ही मालूँ मैंने जेल में कितनी रातें चाक चाक करकाटी बदले की भावना चीनी होती रीता जो दूसरों को चलाता है, खुद भी उस आग में चल जाता है यह ख्याल दिल से निकाल दो बदले काटी है, और यही मैं दुनिया को बताना चाहती हो क्या बताना चाहती हो? तुम एक बेवाफा बीवी हो, एक बेहाया बहु हो समाज और सुसाइटी के नाम पर बद्नुमा धपबा हो तुम यह चाहती हो जिदर से तुम गुजरो जिस रास्ते पर तुम चलो लोग तुम पर उंग्या उठ रहें और कहें हाँ, और कहें कि यह है सेट सोहनलार की बहु और जब मैं यह सुनती हो तो मेरे दिल के किसी कुने में आग उगलता हुआ तुफान धबने लगता है मुझे ऐसा लगता है जैसे मैंने अपनी भूग से बलगती मा को एक रोटी का टुकड़ा दे दिया हो मुझे महसूस होता है जैसे मेरी बीमार मा को थोड़ी देर के लिए आराम मिल गया हो जैसे उसकी आत्मा को पल भर के लिए शांती मिल गई हो रीता मैं तुम्हेरे जजबात समझता हूँ मगर मैं तुमसे महपत करता हूँ क्या यही कुसूर है मेरा कुसूर मैं भी बेकसूर थी राज मैंने बहुत दुख छेले बहुत बुरे दिन जेल में काटे और मैं भूल नहीं सकती किसने मुशे वहां भेजा मैं अपने दुख भूल सकती हूँ राज लेकिन अपने माँ के दुख नहीं भूल सकती तेरी मुहबद भी इन जखमों पर भाहा नहीं रख सकती अब कुछ नहीं हो सकता राज, कुछ नहीं चले जाओ यहां से, और फिर कभी धर मत आना इंदू, तुम? नहीं, राज, मैं तुम्हें और नहीं पिने दूँ मैं तुम्हारे प्यार का, तुम्हारी दोस्ती का करस्तार हूँ तुम जानती हो, मैं तुमसे प्यार नहीं करता इंदू, क्यों जानबूज के अपने आपको धोका दे रही हैं? किसी को अपना बना कर धोका देने से, खुद धोका खालेना अच्छा है हो सकता है, ये धोका कभी हकीकत बन जाए तुम अन्होनी बात सौच रही हो रीता तुम्हे दोका देगी, ये बात कभी तुम्हारे लिए अन्होनी थी, मगर आज ठीक है अगर उसकी यही तमन्न है, तो यही सही चलो चले इसे गाड़ी तक पहुचा दो जी जो उनकी तमन्न है, बरबाद हो जाए तो ऐ दिल महावच पिसमत बना दे तडप और तडप कर अभी जान दे दे यू मरते हैं, मर जाने वाले दिखा दे जो उनकी तमन्न है, बरबाद हो जाए ना उनका तबसुम तेरे वास्ते हैं ना उनका तबसुम तेरे वास्ते हैं ना तेरे लिए उनकी जुल्बों के साएं तु बेयास फिर क्यों जिये जा रहा हैं तु बेयास फिर क्यों जिये जा रहा हैं जवानी में ये जिन्दगाने लुटा दे जो उनकी तमन्न है, बरबाद हो जाए सितम या करम हुसन वालों के मरजी यही सोच कर कोई शिक्वा न करना सितम गल सलामत रहे हुसन तेरा सितम गल सलामत रहे हुसन तेरा यही उस को मिटने से पहले दुआ दा जो उनकी तमन्न है, बरबाद हो जाए तो ऐ दिल मुहबद के किसमत बना दे तडप और तडप कर अभी जान दे दे यू मरते हैं मर जाने वाले दिखा दे जो उनकी तमन्न है, बरबाद हो जा बरबाद हो जाए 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 में पूर्फ़ जुरुई क्या बात है रिटर के सोच में हूँ जी कुछ नहीं कोई बार तू जरूर है जो इस तरह उदास बैटी हो तब ये टो ठीक है ना है मैं बिल्कुल ठीक हूँ तुम जरूर मुझे से कुछ छुपा रही हो मैं जानता हूं बात क्या है राज दिन बर तुमारा पीछा करता रहता और तुम उससे मू फेर लेती हो क्या सच मुझे नफरत करती हो? आपको शुबह है? रिटा औरत के दिल बड़ा कोमल होता है वो खुद मिट जाती है किसे को मिटा नहीं सकती इसलिए डरता हूँ के किस पाद का डर? डरता हूँ के महबत इंतकाम पर काबू न पाले यह वक्त बड़ा नाजो के रिटा तो हमारी एक कमजोर निगा हमारे सारे खेल को चौपट कर सकती है घबराये नहीं वो निगाराज को कभी नहीं मिलेगे सेर जी मैंने आपका नमक खाया है मैं तो आपके फाइदे की सोच हूँ याद है रिटा को रास्ते से हटाने के लिए आप चार लाख रुपया खरच करने के लिए तयार हुए थी मैंने इस सारा इंतजाम एक लाख रुपय में कर लिया है न रहेगा बास्त, ना वजे की बास्त तुम्हारी सब बातें बास्त की तरह खोप लिए तुमसे कुछ नहीं होगा अब मुझे ही कुछ करना बढ़ेगा नहीं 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 सेट जी आप जरा जरा से काम की लिए कष्ट करेंगे लानत है मुझ पर एक खूबसूरो चेरे कर तो जमेला है आज रात को ऐसा चक्कर चला देता हूँ कि चेरा खूबसूरत ही नहीं यह पासपूर्ट और यह वहां के बैंक 90,000 रुपया का ड्राफ्ट और यह है 10,000 रुपया कैश एडवान्स असली है सेट सब काम ठीक हो जामा चाहिए खब्राव मत सेट मुझे भी एक पुराना हिसास चुखाना है यह लो अगर इसकी जरूर परे तो इससे भी काम लेना चलेगा स्नेकी का डसा पानी भी नहीं मांगता सेट हमारा कितना हो हैपी एनवर्ड इस सलाना फंक्शन के उपर ये केक हमारी तरफ से दोप पेश किया जाए रीटा देवी ने ऐसे बहुत से केकों की खुब्सूरती खराब की होगी ये केक उन सब केकों का इंतकाम देगा जब रीटा देवी के हाथ से जचुरी इसकेक पे चलेगी तो बलून बटेगा और रीटा देवी का जेरा वाह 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 क्या लग रही हो ऐसा लगता है कि चौदवी का चान मेकप रूम में मेकप कर रहा है ओफ ओफ बहुर मत कर शोका टाम हो गया इनोने बहुत कुछ देखिए मगर कुछ नहीं देखा यह होट बहुत खुबसूरत है बंध होट कितने अच्छे लगते अगर यह होट खुले तो इसका मूवी खुल जाएगा चलिए स्टेज पे आपके बगार मैं फिक सोई मैं फिर सोई ऐसा कोई मैं फिर सोई ऐसा कोई होगा कहा जो समझे जुआ मेरी आपकी मैं फिक सोई ऐसा कोई होगा कहा जो समझे जुआ मेरी आपकी मैं फिक सोई में लोनी दे यावान, वाल मावा फो यहाओ, लो से तेडिए तेज़ किसी स्वावाल एफ से उरूँ पताती है, अजसा थे हैं, लो में वो बाने हो श्रों है जो झाल तो, यो यहाओ, यो यहाओ, जा दो टॉझाओ, फे यहाओ, जुझा जा जो तो चाला था है, बाता हैं, रात गाते हुए, गुन गुनाते हुए, बेच जाएगे यूँ मैं फिल सोई, ऐसा कोई, होगा कहां, जो समझे जुआ, मेरी आखों की, मैं फिल सोई मैं गजा हुए, युन विल सोई, भुन सोई, ज से हुए, बेच्काट कहां, लोस भ्नाते हुए आज थंके गजर दे रहा है खबर कोन जाने इधर आई ना सहर आज थंके गजर दे रहा है खबर कोन जाने इधर आई ना सहर किसको पता जिन्दगी है क्या तूट ही गया सासी तुठा मैं फिर सोई ऐसा होई होगा कहां जो समझे दुवां मेरी आखों की ईभी बेटी सोई प्रेट फीरा लाल जी, इस शुब घड़ी में अब देर मत की थी, जीता के हाथ से केप कटवा की, सुब का मूम ही था की थी कर्दी प्रेटन है कि मैं प्रेटनी थी, सुब चार वे थी, रूशूगी में अजया जायारा मुद्पोर्वेश्टना नी, मजदेए प्रेटनी घड़ी में जायाराा जाओ का तार्फोर्वेश्टना-चार का भी प्रेटना अजयाराग्। जर्ये, जर्ये, केक मत कठिये रिटा देवी, केक काठिये मत कठिये केक केक काठना परे मत काठो केक काठना ही पड़ेगा केक काठना जर्ये, काठना सब रास वाशी क्या तुम ही रारको सम्हालो मैं दाति भीजागा कि एकि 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 एकिए एकि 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 एक इफ इप रिखने देगा कर दिटू रिखने सकता है इप आए दिवे रिखनी पगना इप ए अए ए जए एए इप ए एए इप एए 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 इप एए एए ऑड़ एए आख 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 दाना, आगे पर निकोश्च मत करना, रुच जो, वन्ना क्वली सो लादादा पर रहार सो बॉआए धम बन्ना करना stress ओलतो सकार निकोश्च अवक्त खुआझ करना 죄송ा कि खुआस अवक्त connecting कि आता मार में के! तक है कि आता हुई? मचंवा मौ 1 कि अच्चाव अच्चाव! मुझारी डिया अच्चाव अब तो उसने के गडंग से नहीं पचसा, जिस हुसन पे तुई जराती की, जिस चेहरे पे तुझे नाचनागी, ना ये खुसन रहेगा, ना ये चेहरा रहेगा! कर दो लाई दान करो गश्तार कर लो इन यह तो मैं में समझता हूं सेर जी के राज बेखकत सुम्स है लेकिन अगर वो कुछ बताएगा नहीं तो मैं क्या कर सकता हूं उसका कॉपरेट करना बहुत जरूरी है यह तुम क्या कर रहे हो बैटा किसी का खून अपने सर पर ले रहे हो अगर तुम्हे कुछ हो गया तो नहीं नहीं बैटा तुमने सच सच क्यों नहीं कह रहे थी कह दोने के खून तुमने नहीं किया खून मैं नहीं किया टेड़ी तुम जूब कहते हो तुम जान बूच कर मुझे मैं जान बूच कर ये खून अपने सर पर ले रहा हूं क्योंकि मैं समझता हूं कि एक बाप की दौलत में ही बेटे का हिसा नहीं होता बलके बाप के हर अच्छे और बुरे करम में भी उसका हिसा होता है हमेरीता का बहुत बढ़ा खर चुकाना है अगर मेरी जान जाने से हमारी भूल सवर सकती है अगर मेरे फांसी पर चड़ जाने से हमारे गुनाहों का बोज हलका हो सकता है अगर मेरी महत सरीता को एक नई जंदगी मिल सकती है तो मेरा मर जाने ही अच्छा है मिस्टर राजपाल पुलिस की रिपोर्ट के मताबक तुमने अकबाल किया है के चौर्दा दिसंबर की रात को बारा बचकर पच्चीस मिनिट पर कैसी नोड़ जिप शियाना में सनेकी नाम के एक आदमी पर तुमने गोली चलाई जिसकी वज़े से मौका यवारदाद पर ही उसकी मौत हो गए अदालत ये जानना चाहती है कि ये बयान तुमने किसी मचदूरी या दबाव से तो नहीं दिया जी नहीं मैंने ये बयान अपनी मर्जी से और अपने होश अहवास में दिया है और मैं अक्रार करता हूँ इस आदमी पर गोली मैंने चलाई है ये जूट है नी लाड बैलेस्ट्रिक्ट एक्सपर्ट की रिपोर्ट के मताबिक जिस रिवालवर से गोली चली उस पर मुफ्तलिफ हाथों के निशान जिस पर कुछ निशान रिता देवी के हाथों के जिसे राजपाल ने अपने हाथों से मिटाने की कोशिश की साफ जाहरामी लाड बोली चलने के बार रिवानवर चीनी गई सिर्फ इस लिए के कातिल का जुर्म अपने सर पर ने लिया जाए ये गलत है मैं किसी का जुर्म अपने सर पर नहीं ले रहा मैं कातिल, एक बार नहीं, पचास बार नहीं, सव बार कहूंगा कि मैं कातिल और मेरे सिवा कोई नहीं, इसकी सजा मुझे मिलनी ही चाहिए ये जूट है, बिल्कुल जूट है गुली मैंने चलाई थी, कातिल मैं हूँ आपको जो कुछ कहना है, विटनिस बख्ष ने आफे कहिए बैट जा लिटा, उंकल, छोड़ देजे मझे, तुम बैट जा लिटा ये राजपाल की बीवी हूँ, मैंने राज से शादी की, इसलिए नहीं कि मैं उसे प्यार करती थी इसलिए कि मैं उस खांदान की इज़त नीलाम करना चाहती थी, जिसने कभी मेरी इज़त का मजाक उड़ाया था मैंने राज से प्यार जटाया, क्योंकि मैं उसके डैडी से बदला लेना चाहती थी लेकिन मा लॉर्ड, राज सच मुझे प्यार करता था उसने अपने डैडी के मर्जी के खिलाफ मुझे शादी की, मेरे लिए अपने खांदान के नाम, इज़त, शोहरत तक की परवान लगे राज आज भी मुझे प्यार करता है, और यही वज़ा है, कि वो जान बूचकर मेरा जुर्म अपने सर ले रहा है अर्सके थे हैं कि गुली मैंने चलाई थे, कातल मैं हूँ, राज बेकुसूर है, बिलकुल बेकुसूर है बिलकुल जूट प्रिचा, बस बना मत करो, अधाला से खदुब जो कुछ तुमने कहा गलत है नहीं अपके, वो बेगुना है, क्ये सेव है सुहनलाल हमारा दुष्मन है, राजपाल भी हमारा दुष्मन को किसका बेटा है नहीं, आपको सिर्फ राज है, मेरा राज है Your Honor, रीता राजपाल की पत्मी है पती पत्मी में जजबाती रिष्टा होता है मगर कानून जजबात पर नहीं, वाकियात की रोष्टी में इनसाफ करता है इसलिए लीता देवी के बेजानात को कोई अहमियत नहीं दी जा सकते Why it is noted Case is adjourned for the day Rाज के बगेर वो घर घर नहीं रहा एक अजीब सननाटा है वहाँ दीवारें भी जैसे पूछ रही हो कि अराज कहा है कहा छोड़ाय हो उसे तुम नहीं जानती बेटर राज इतना से था जब इसकी मा मर गई थी मैंने आज तक उसे मा की कमी मासस होने नहीं थी उसने जो मांगा जो जान ना करते हैं उसके हर से पूरी की लेकिन मुझे मालुख होता कि वो मेरी एक ना की मुझे तनी बड़ी सदा देगा तो मैं उसकी ये जिद्वी पूरी कर देता माफी मांग देता तुम से एक अर्मान था राज की शादी हो पहु आई सुने घर में बहार आजाए मेरे घर में लक्ष्मी आई और मैंने उसे ठुकरा दिया तुम देवी हो बेटा जो मेरे गुनाह माफ कर दिये तुमे लेकिन भगवान इस गुनागाएको सदा दे रहा है मैंने तुम से तुम्हारी मा को चींगे आज वो मुझ से मेरा बेटा चींग रहा है ऐसा लगता है कि आज में अपना सब कुछ लुटा रहा है नमारूम दिल क्यों कहता है कि राज हमसे हमेशे के लिए रूट किया है अब वो कभी वाकस नहीं आएगा चलो बेटा तुम हमारे घर की बहु को चलो अपना घर संबाल लो मार कर तो इसको लागार को तुम हारे कद्वों से घर में रोशनी आजाएगी बेटा हो सकता है भगवान हमारी सुन्द और आज हमें वापस मिल जाए ये मेरी मार तुम यहां बैठो मेरी आता हूँ को ये लावत्वन आप शोनार आओ, आकर तुम्हें दोस्त के पास आना ही पड़ा, अच्छा क्या तुम्हें, मुसीबत में दोस्ती तो दोस्त के गाउं आते हैं देखो न, तुम्हें बचाने के लिए दोस्ती के खातिर मैंने अपनी जवानी जेल में खो दी, और जब वापस आया, तो किस खूबी से तुम्हें दोस्ती नभाए थी, यार आरा है कुछ, यह मुझे शर्मिंदा करने का बादा, शर्मिंदा, शर्मर भरोसे से तुम्हार क् जानते हो कि तुम्हारा बेटा बेकुसूर है, यह भी समझते हो कि शायद खूणी का पता मुझे होगा, और आब यह भी जान जाओगे, कि अगर मैंने तुम्हारे साथ दोस्ती नभाई थी, तो दुश्मनी भी निरा सकता हूँ, सोहनलाल मुझे इस तरी दिन का इंतजार चले जानाते है, देखो हिरला, मैं अपने किसी मतलब के लिए नहीं आया यहाँ, नहीं अपने बेटी की जिंदगी की भीक मांगने आया, किसमत ने एक अजीब खेल खेला है, हम तोनों के साथ, आज मुझे मालूम हुआ, कि तकदीर और दोस्ती में कितना गहरा तलुक है, अब यह जुरूरी हो गया हिरला, कि हम पुरानी बातों को भूल जाएं, अताविस हाथ को, इससे खुछ गंदी की बू आ रही है, आज तुमारे बेटे के सर पर मौत मन ला रही है, इसने दुश्मन के तरफ भी तुम दोस्ती का हाथ बढ़ा रहा है, अब तक कैसे भूल मेरी पी एक बच्ची थी, जिसके देखबाल की जिम्मेदारी तुमने खुछ अपने उपर ली थी, दोस्ती की खातिर, कम अजकम यह हाथ उसके सर पर को रख सकते थे, मेरी बीवी और बच्ची को ठोकरे खाने से दो बचा सकते थे, आज कराएं बोलो, मैं पूछता हूँ करूँ बोलो, इसका जवाब है तुम्हारे पास, हाँ है, इसलिए तुम्हे आया हूँ तुम्हारे पास, यही खेल तो खेला है तकदीन है हमारे पास, मैंने हमेशा तुमसे कुछ न कुछ चीना है, आज भी अंज़ाने में तुम्हारी बेटी चीन ले जाता, आगर उसके हाथ में यह तस्वीर ना को दी, कौर से तस्वीर? मज़े अफसोस है कि तुम्हारे बीवी आज जिंदा नहीं, और मेरे बेटे, वह उपर बैठी तुम्हारे इंतदार कर रही है इसने लड़के को देखा तुम्हें? कौन लड़की? जोई तस्वीर लेकर आई थी यह तुम्हेर पास कीuchen उ इससानine? क्या मतलब यह तुमारे पास कैसे? यह तो बच्पंपश मेरे पास है मेरी और मेरी मां की तस्वीर यह तुर और तुम्हारी मां? हाँ, लेकिन बात क्या है? बात यह है कि चिसम इतने दुनों से ढूर रहा था वो तुम हो तुम हो तुम मेरी बेटी मेरी बेटी मैं है आपके बेटी है पिताजी मिस्टर हीरालाल पुलिस के बयान के मुताबर स्नेकी की गतल और हीरी समगल करने के जुर्म में आपने आपको कानून के हवाले किया है क्या यह दुरूस्त है अगर चार साल पहले का पुलिस रिकार्ड देखा जाए तो 27 सक्टम्बर 1964 के रात एरपोर्ट से जो समगलर पुलिस के हाथों से भाग निकला था तो मैं हूँ मैं जुम के एकरार करता हूँ और यह भी एकरार करता हूँ कि स्नेकी पर गोली मैंने चलाई जिस रिवौलवरच निकी का खून हुआ उसके गोड़े पर सिर्फ मेरी मिल्यों पने अपनी सफाए में जिर्व इतना कहना चाहता हूँ कि अगर मैं उस वीद्वा को दो गोली मुकदमे की नौईयत Roberts ॏ और हालाच की रॉशनी में आदालट की रलाल को सिनेकी कि गतल के जुरम से बाएज़त बरी करती है मगर हिरे समगल कने के जुरम में एक साल चयज़्ौध बामुशक्कत और विसजार जुर्मानय की से देती है अब तो खुश नसीब है तुझे राज जैसा पती मिला शादी के बाद बेटी को माबाप कर नहीं पती का प्यार चाहिए राज दुनिया में मेरा जो कुछ है मैं तुम्हें सौंक रहा हूँ इसमें जो कुछ किया उसका जिम्मेदार मैं हूँ उस सवकत मुझे माफ कर दे ऑना मुझे शर्मी दना कीजिये। Зवानलाब ही राज़ मैने तुम्हें बहुत तक्रिफ दी मुझे माफ कर दे यहां 20 साल दोस्ती के नजर की है वहां 1 साल और से ही अब हम सर्it दोस्ती नहीं ,हुत रिश्टदार भी है यह तुम्हें नहीं मानता जोन लाग जब तक तुम्हारे गर एक बच्चा नहीं होता जो तुम्हें दादा कहे और मुझे नाना कहे तक तक हम रिष्टदार नहीं हुए प्राइब प्राइब